हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मा यूटूब चैनल उशा सोनी ओफिशियल आज हम विजिट करेंगे कुंबलगट फोर्ड की जी हाँ कुंबलगट फोर्ड राजस्थान आज जा रहे हैं हम आपको कुंबलगट फोर्ड की विजिट कराने आईए वीडियो की शुरुआत करते ह अब हम पहुंच गए है शाथ पुरा कुंबल फिलास कुंबल गए है जी हाँ दोस्तों यह वही चगा है जहाँ आपना मुझने वाले है शाथ कुंबल फिलास देखे कितना खुप्सूरत नजार आए यहाँ पे यह जा हील स्टिशन का हील रिसोर्ड है जहां आते बहुत स कुंदर नजारा हम देख सकते हैं आए हम आपको यह विला का नजारा दिखाते हैं करें आपको यह चाला है तब देतार हैं कर दो कर दो तो फ्रैट अब हम निकल चुके हैं कुंबलगर्ट फोर्ट के लिए आईए फोर्ट पहुचने से पहले हम आपको थोड़ा फोर्ट के बारे में जानकारी देते हैं स्थान के राद समन जिले में स्थित एक दूर्ग हैं कुंबलगर्ट दूर्ग का निर्माण महाराणा कुंभा ने अपनी महारानी के लिए करवाया था इस दूर्ग में करें 360 हिंदु एवं जैन मंदिर बने होए हैं आपकोंच पे हैं फोर्ड पुर्की प्राचीर इस लिए इसे भारत की महार दिवार के नाम से ही जाना जाता है यह ग्रेट वर्ल उप इंडिया है आईए अब टिकेट लेते हैं टिकेट कर जो यह दर हम देख रहे हैं यानि कि टिकेट प्राइस अनली फॉर्टी रुपीज फॉर इंडिया लेट्स को फ्रेंट पे जो इतने सारी हम जीप्सिया देख रहे हैं यह जो है वह साइट सीन करवाने की लिए हैं तो हम पहले फॉर्ट देख लेते हैं फिर चलते साइट सीन के आयू अब फॉर्ट की शुरॉर्ट करते हैं तो फ्रेंट जैसे कि हमने जाना इस दूर्ग में करीब 360 हिंदू एम जैन मंदीर बने हुए है इसमें दिलकर्ण मार्देव मंदीर चामुन जाली देवी का मंदीर प्राचिन काल से लेकर बट्रमान समय तक सुरक्षित और गा आपे दुनिया की सबसे लंबी दीवा ग्रेंट बोल अचाइना के बारे में तो सुना ही होगा लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी दीवार के बारे में महब कम लोगों ने सुना है और या किसी अन्य देश में नहीं बतकि भारत की राजुष्णा ताल्चियों में से मंदिर दर्शन की बाद आप चलते हैं साइड सील देखते हैं जिप्सी में यह हम आ गये हैं अभी कुम्बलगण एडवेंचर पार्क पे इतना गोर होगे बतो तो फ्रेंट्स अब आप हम निकले हैं साइड सीन देखने और साइड सीन की जो शुरुवात हम करेंगे वो हो रहेंगा बनास नदी के पॉइंट से यानि कि जहां से बनास नदी की शुरुवात होती है बनास नदी के पारे हम आपको बताए तो भारत के राजस्थान राच्चे में बहने वाली एक नदी है जिसका कुल माल 512 किलोमेटर है यह अर्यावली परवत माला की खमनोर नाम श्रेडी में कुम्बल घड़ से 5 किलोमेटर दूर राच समन जिले में स्थीद वेरो का मठ जो नाम का शिव मंदिर है जहां अभी हम पहुंच गए हैं तो यह जो बनास रिवर है वो वेरो का मठ नाम के शिव मंदिर से ही जनम लेती है यही से इसी की शुरुवात होती है फिर वो पुर्वत्तर दिशा में बैती हुई मेवा क्षितर से होके गुजरती हैं आईए देखते हैं बनासमदी के लिवर पॉइंट का नजारा शिव मंदिर से और फ्रेंट्स यहां बनासमदी रिवर पॉइंट के अलावा भी साइड सीन में जैसे की वाइल लाइव सेंचुरी अनेकर्ट महादेव टेंपल और बहुत सारे से प्लाचिट टेंपल हैं जो साइड सीन में दिखाए जाएंगे उमीद करते हूं कि आप सभी को यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा साफूरा कुंबल विलास, कुंबल गट फोर्ट, साइड सेन, वाइलाच, सेंचुरी, बनास, रिवर पॉइंट, एक्सेटरा एंड मुझे उमीद है कि आप सब यह इसी तरह अपना प्यार बनाए रखेंगे इस चैनल पे और ज्यादा से ज्यादा आप इस चैनल को शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे सपोर्ट बनाए रखिए और अब जो है हमारा नेक्स टोड़ी अभी हम जा रहे है उदेपूर की तरफ और नेक्स टोड़ी हम आपको लिखाएंगे उदेपूर आपको बता दे यह जो उदेपूर के रास्ते में यह जो पुम्बंगर से निकलते हैं आप यह बेच्ट सेल्फी पॉइंट है यहां पर उद्धर के भी आप फोटो सेशन करा सकते हैं एंड थैंक यू सो मच श्टे सेफ श्टे हेल्थी सी यू मिलते हैं वाई नेक्स ट्वीडियो उदेपूर में तब तक बाई बाई